और उज्जेन में आज निकलेगी बाबा महाकाल की सवारी बड़ी जानकारी दे रहे जहां कार्तिक अगहन मास पर पहली सवारी निकलेगी महाकाल माश शिप्रा तट के लिए होंगे रवाना महाकाल का माश शिप्रा के जल से जला भी शेक होगा तो बड़ी ज़ानकारी से आपको रूबरू करा रहे हैं जहां आज निकलेगी महाकाल की सवारी बताते चले कि बाबा महाकाल की सवारी आज निकलेगी ऐसे में तमाम तयारियां की जा रही है और कार्टिक अगहन मास बर ये पहली सवारी निकलेगी ज़ादा जौनकारी के लिए हमारे साथ हमारे समगादा था आशीश को लाइन पर चोड़ चुके हैं आशीश, अज बावा महाँकाल की सवारी निकलनी है असे मिं क्या कुछ तैयारी कहां से कहां तक बावा की σवारी है वो जाएगी जी जैसा कि बाव महांकाल की कार्टिक आगरा मा उसमें भक्तों का ताता लगता है इसमें बाव महांकाल की सवारी निकाली जाती है उजेन के नगर फवंड ये बाव महांकाल की सवारी करेगी जो कि चार सवारी प्रमहिने में निकाली जाती है जो कि आज से शुरू होगी मही आगली सवारी हरी हर मिलन के रूप में भी दिखाई देगी मही जब दर्ती का प्रभार जो है बाव महांकाल करशन को समाल निकल देंगे इसी प्रकार से सवारी का आज शाम को चारबे निकाली गए कि इसकी संफुन विरस्ता प्रशासन ने कर रखी है और यहाँ कोई सवारी नागर महमन करते हुए नदी पे जाएगी और नदी से वापस पुझा पट करकर अपने करतवी के साथ बाव महांकाल के मंदिने वापस चली जाएगी कितने बज़े तक यह सवारी निकलेगी आशीश? शाम को चार बे से यह सवारी निकलना शुरू होतीए जो कि 6 बे तक वापस आने तक का 6-7 बे तक जो है बाव महांकाल की सवारी डिटर्न जो है बाव महांकाल के मंदिने वे पोच चाएगी पिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया आशीश नमाम जानकारी देने के लिए सुभा चार बजे अंतागड के कडमे में ये मुटभेड हुई और इस दोरान दो नकसलियों के मुटभेड में धेर होने की खबर सामने आ रही है पुलिस और नकसलियों के बीच मुटभेड हुई गडमे गाव के जंगलों में ये मुटभेड हुई है जहां इस पूरी मुढ़ेड में दो नकसलियों के डेर होने की जानकारी तो बड़ी कबर अंतागर से इस वक्त की जहां पुलिस और नकसलियों के बीच मुढ़ेड हुई सुभा चार बजे अंतागर के कडमे में ये मुढ़ेड हुई है और बताते चले कि इस मुटफेड में दो नकसलियों के धेर होने की जानकारी भी सामने आ रही है लगातार देखिए अब सर्चिंग अभियान इसके बाद से ज़ारी है अंतागड से इस वक्त की बड़ी खबर पुलिस और नकसलियों के बीश मुटफेड सुभा चार बजे अंतागड के कडमे में मुटफेड में दो नकसलियों हुए ठी कडमे गाउं के जंगलों में मुटफेड हुई सुभा चार बजे के करीब ये मुटफेड होने की जानकारी सामने आ रही है इस दौरान आपको बताते चलें कि दो नक्सलियों के धेर दूने की खबर